नमस्कार, India@9 में मैं Kadambini Sharma हूं आपके साथ। सबसे पहले वायुसेना की तरफ से एक खबर आ रही है। वायुसेना का एक बड़ा फैसला हुआ है। उन्होंने MiG-21 के पूरे बेड़े की उड़ान पर रोक लगा दी है। राजस्थान में हुए हादसे के बाद उड़ान पर रोक लगाई गई। राजस्थान के हनुमानगढ़ में 8 मई को एक MiG-21 क्रैश हुआ था। इस हादसे में जमीन पर 3 महिलाओं की मौत हुई थी। हर MiG-21 एयरक्राफ्ट के जांच के बाद ही अब उड़ान भरने की इजाजत दी जाएगी। हालांकि ऐसा होता है लगातार। फिलहाल वायुसेना में MiG-21 के 3 स्क्वाड्रन हैं। Rajeev Ranjan हमारे एडिटर डिफेंस इस वक्त हमारे साथ जुड़ रहे हैं। राजीव, क्या ये एक स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर है या फिर ये कोई बिल्कुल एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कुछ हुआ है? क्या है ये पूरा मामला और कब तक लगी है रोक?
देखिए, आप बिल्कुल सही कह रही हैं। एक एसओपी बना हुआ है कि जब भी कोई फाइटर या एयरक्राफ्ट जो क्रैश होता है तो जब तक वो तकनीकी रूप से दोबारा उसको क्लियरेंस नहीं मिलता है, यानी उसको ओके नहीं किया जाता, तब तक उसके बेड़े की उड़ान पर रोक लग जाता है। और ये जो MiG-21, आपको जानकारी के लिए बता दूं कि बहुत ही पुराना एयरक्राफ्ट है, तकरीबन 30 से 40 साल पुराना एयरक्राफ्ट है और लगातार जिस तरह से हादसे हो रहे थे उसको लेके सवाल खड़े हो रहे हैं। और हाल ही में जिस तरह से हनुमानगढ़ में जो हादसा हुआ था जिसमें पायलट की मौत हो गई थी और उस हादसे की वजह से जिस घर पर वो गिरा था वहां 3 महिलाओं की मौत हो गई थी। उसके बाद से जितने इसके बेड़े हैं उस पर उड़ान पर रोक लग चुकी है। वायुसेना का ये कहना है कि एक, एक एसओपी बना हुआ और जब तक एक एक मिग की बाकायदा पूरी तरह से चेकिंग की, की जाएगी और तकनीकी क्लियरेंस मिलेगा उसके बाद ही फ्लाई होगा। एक कह सकते हैं कि एक फिलहाल जो है अस्थायी तौर पर उसके उड़ान पर रोक लगी है, लेकिन जैसे ही क्लियरेंस मिल जाएगा फिर से जो मिग उड़ने लगेगा। हालांकि आपको ये भी बता दें कि अगर भारतीय वायुसेना के पास नए एयरक्राफ्ट समय पर आ गए होते तो MiG-21 उड़ान नहीं भर होता। दुनिया में शायद भारत इकलौता देश है कि जो इतना पुराना एयरक्राफ्ट उड़ा रहा है, इस वजह से कि हमारे पास उतने एयरक्राफ्ट नहीं है जो हमारे हवाई सरहद की हिफाजत कर सके। जी
जी आ, लेकिन क्या कुछ वक्त बताया गया है कि इतने वक्त में ये जांच पूरी हो जाएगी?
नहीं, ऐसा कोई वक्त नहीं बताया गया है। लेकिन आपको बता दें कि एक अब जैसे बात करें अभी MiG-21 पर रोक लगी हुई, इसी तरह ध्रुव हेलीकॉप्टर पर भी रोक लगी हुई है। Air Force का विंग में जो ध्रुव हेलीकॉप्टर वो फ्लाई कर रहा है, लेकिन आर्मी का जो हेलीकॉप्टर है ध्रुव वो फ्लाई नहीं कर रहा है, क्योंकि किश्तवाड़ में हादसे के बाद उस पर रोक लगी हुई है और वह भी जब तकनीकी रूप से क्लियरेंस नहीं मिलेगा तब तक वो फ्लाई नहीं करेगा।
जी
ऐसे ही मिग के साथ भी है, मिग के एक एक जो एयरक्राफ्ट है उसकी जांच हो रही है और जब तक उसके तकनीकी रूप से क्लियरेंस नहीं मिलेगा तब तक उस पर अस्थायी तौर पर रोक लगी गई है, लगी हुई है।
जी
कब तक ये रोक लगी इस बात का खुलासा नहीं किया गया। जी।
बहुत शुक्रिया आपका राजीव इस पूरी जानकारी के लिए। तो फिलहाल MiG-21 के पूरे बेड़े की उड़ान पर रोक लगी हुई है जब तक पूरी जांच न हो जाए।
PM मोदी ने आज जापान के हिरोशिमा शहर में क्वाड देशों के नेताओं के साथ अहम बैठक की। इस दौरान PM मोदी ने कहा कि 2024 में भारत में क्वाड शिखर सम्मेलन की मेजबानी करने में बहुत खुशी होगी। इस दौरान प्रधानमंत्री ने कहा कि हम एकमत हैं कि इंडो पैसिफिक की सुरक्षा और सफलता सिर्फ इस क्षेत्र के लिए ही नहीं बल्कि दुनिया के लिए भी अहम है। हिरोशिमा में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने यूक्रेन के राष्ट्रपति जेलेंस्की से भी मुलाकात की। रूस यूक्रेन जंग के बीच दोनों नेताओं की ये पहली आमने-सामने की मुलाकात थी। इस दौरान PM मोदी ने कहा कि यूक्रेन में चल रहा युद्ध पूरी दुनिया के लिए बड़ा मुद्दा है। मैं इसे राजनीति का मुद्दा नहीं मानता, मेरे लिए ये मानवता का मुद्दा है। इसके समाधान के लिए हमसे जो कुछ भी हो सकता है वो जरूर करेंगे।
प्रधानमंत्री अल्बनीसी को इस समिट की सफल अध्यक्षता के लिए अभिनंदन और बधाई देता हूं। 2024 में क्वाड लीडर समिट का आयोजन भारत में करने में हमें खुशी होगी। धन्यवाद। युद्ध की पीड़ा क्या होती है ये आप हम सबसे ज्यादा जानते हैं। लेकिन पिछले साल जब हमारे बच्चे यूक्रेन से वापस आए तब उन्होंने परिस्थितियों का जो वर्णन किया उसमें मैं आपकी वेदना और यूक्रेन के नागरिकों की वेदना भली भांति समझ पाता था, उसका अंदाज लगा सकता था। और मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि इसके समाधान के लिए भारत और निजी रूप से।
और अब खबर दिल्ली से। दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल ने कल रात लाए गए अध्यादेश को लेकर केंद्र सरकार पर पलटवार किया है। उन्होंने कहा कि इस अध्यादेश के जरिए जनता के साथ एक भद्दा मजाक किया गया है। ऐसा लगता है कि सरकार सीधे सुप्रीम कोर्ट को चुनौती दे रही है। साथ ही केजरीवाल ने कहा कि क्या सरकार सुप्रीम कोर्ट के बंद होने का इंतजार कर रही थी? ये जनतंत्र के खिलाफ है और हम इसे सुप्रीम कोर्ट में चुनौती देंगे। साथ ही उन्होंने कहा कि हम दिल्ली में बड़ी रैली करेंगे और सभी विपक्षी दलों से कहेंगे कि राज्यसभा में इस बिल को पारित न होने दें। केजरीवाल की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद बीजेपी नेता गौरव भाटिया ने भी उन पर पलटवार किया।
ये सारे के सारे कोर्ट के बंद होने का इंतजार कर रहे थे कि कब कोर्ट बंद होगा, कब कोर्ट की छुट्टियाँ होगी और कब हम अध्यादेश लाएँगे। तो प्रश्न ये उठता है कि ये कोर्ट के बंद होने का इंतजार क्यों कर रहे थे कि जब कोर्ट बंद होगा तब हम अध्यादेश लाएँगे।
पहले ले आते, जब कोर्ट की छुट्टियां नहीं चल रही थी, जब कोर्ट खुला था, जिस दिन अध्यादेश आया तीन दिन बाद, चार दिन बाद, पांच दिन बाद ले आते, क्योंकि ये अंदर दिल के अंदर जानते हैं कि ये अध्यादेश पूरी तरह से गैर कानूनी, गैर संवैधानिक और जनतंत्र के खिलाफ है। इन्हें पूरी तरह से पता था कि अगर सुप्रीम कोर्ट के खुले होते हुए अगर ये अध्यादेश ले आते और हम अगर अगले दिन इसको सुप्रीम कोर्ट में चुनौती देते तो सुप्रीम कोर्ट में ये पांच मिनट भी ये अध्यादेश टिकने वाला नहीं था।
आपको ये बताना चाहती है, दिल्ली एक यूनियन टेरिटरी है, अरविंद टेरिटरी नहीं है। संविधान से चलेगा, केजरीवाल के कानून से नहीं चलेगा। और मैं आपके सामने अब जो तथ्य रखने जा रहा हूं, इस उम्मीद से रखने जा रहा हूं कि ये सारी जानकारी उस कट्टर बेईमान अरविंद केजरीवाल तक पहुंचे, जो शराब नीति का एक एक शब्द पढ़ता है, क्योंकि उसको वसूली करनी होती है, अपने घोटाले छुपाने होते हैं। लेकिन जिस संविधान की वो शपथ लेता है उसी को तार तार करता है और उसको पढ़ने का, अध्ययन करने का समय उनके पास नहीं है।
ऑपरेशन समुद्रगुप्त के तहत नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो ने जो चालीस हजार करोड़ की ड्रग्स पकड़ी है, इस मामले में खुफिया एजेंसियों की रिपोर्ट से पता चला है कि ड्रग्स की खेप भेजने वाला हाजी सलीम आतंकी संगठन लश्कर तैयबा से जुड़ा हुआ है। ड्रग्स से कमाया पैसा हवाला के जरिए पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी आईएसआई लश्कर तैयबा तक भी पहुंच रहे हैं।
ऑपरेशन समुद्रगुप्त के तहत एनसीबी द्वारा जब्त किए गए करीब चालीस हजार करोड़ के नशीले पदार्थ। ये तस्वीरें कोची की हैं। एनसीबी के मुताबिक ये नशीले पदार्थ पाकिस्तान से भारत भेजे कराची में बैठे सबसे बड़े तस्कर हाजी सलीम ने।
खुफिया एजेंसियों की रिपोर्ट के मुताबिक हाजी सलीम पाकिस्तान में आतंकी संगठन लश्कर तैयबा से जुड़ा हुआ है और वो लश्कर तैयबा के आतंकी साजी मुल्ला से लगातार संपर्क में है। साजी मुल्ला का हाथ जम्मू कश्मीर में पाकिस्तान से बड़े पैमाने पर आतंकियों की घुसपैठ कराने में है और साथ में जम्मू कश्मीर में वो कई बड़ी आतंकी घटनाओं का मास्टरमाइंड है।
खुफिया रिपोर्ट के मुताबिक हाल ही में देश में जितने भी बड़ी ड्रग्स की खेप पकड़ी जा रही है, उसके पीछे हाजी सलीम है। हाजी सलीम लश्कर तैयबा के आतंकी साजिदुल्लाह के संपर्क में है। साजिदुल्लाह जम्मू कश्मीर में कई बड़े आतंकी हमलों का मास्टरमाइंड है। जम्मू कश्मीर में पाकिस्तानी आतंकियों की घुसपैठ कराने में भी उसकी अहम भूमिका है। हाजी सलीम पाकिस्तान में लश्कर के कमांडरों के साथ मीटिंग करता है। ड्रग्स की कमाई का हिस्सा हवाला के ज़रिए पाकिस्तान पहुँच रहा है। पैसे का इस्तेमाल पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी आईएसआई ही नहीं, बल्कि डी कंपनी और लश्कर तैयबा भी कर रहे हैं। हाजी सलीम की दुबई की यात्राओं की पूरी जानकारी सुरक्षा एजेंसियों के पास है। लश्कर तैयबा से जुड़े लोगों से बात करते हुए हाजी सलीम के एक वीडियो कॉल को खुफिया एजेंसियों ने इंटरसेप्ट भी किया है।
खुफिया एजेंसियों की रिपोर्ट कहती है कि पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी आईएसआई, आतंकी संगठन लश्कर तैयबा और अंडरवर्ल्ड से जुड़े लोग भारत में नार्को टेरर फैलाने में जुटे हैं। अब कोची से गिरफ्तार पाकिस्तानी नागरिक से खुफिया एजेंसियां सोमवार से पूछताछ करेंगी, जिससे इस सिंडिकेट के बारे में पूरी जानकारी मिल पाए। नई दिल्ली से मुकेश सिंह सेंगर, NDTV India.